एक तरफ जहां फिलिस्तीन और हमास के बीच जंग रुखने का नाम नहीं ले रही वहीं दूसरी ओर कई ऐसे देश हैं जो इस जंग में फिलिस्तीन के समर्थन में सामने आकर हालातों को और पेचीदा बनाते जा रहे हैं यह वीडियो है जम्मु कश्मीर के श्रीनगर का जहां पर लोगों का एक बड़ा हुजूम सड़कों पर फिलिस्तीन के समर्थन में आकर इस्रायल के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहा है यह प्रदर्शन लोगों के लिए केंद्र का बिंदू खासतोर पर तब बना जब पिपोल्स डेमोक्राटिक पार्टी की अधिक्ष महबूबा मुफ्ती अपने समर्थकों के सार फिलिस्तीन का जहंड़ा लेकर सड़कों पर उतरी प्रदर्शन का विरोध कर रही लोगों ने नारे लगाए इस दौरान विरोध प्रदर्शन कैसा रहा देखिए अभी तक हजारों की तादाद में फलस्तीन में बेगुना लोग मारे गए है और सारी दुनिया तमाशे देख रही है जब यूकरीन में पांच सो बचे दो सालों की अंदर मारे गए तो सारा दुनिया जो है चिखने लगा आज फलस्तीने पंद्रह सो बचे हजारों के दादाद में लोग मारे जा रहे है कोई बात नहीं कर रहा है हम दुनिया के मुलकों से कहते हैं कि आप इसराइल पे दवाव डालके सीस फायर कराऊ इस वकर फलस्तीन में जल्म हो रहा है वहाँ सप्ले बंद है वहाँ दवाईया बंद है वहाँ खाना बंद है वहाँ पीना बंद है वहाँ लोगों पे गोलिया चारी है बंबारी हो रही है जो हॉलो कास्ट में जियूस के साथ हुआ था आज इसराइली वही फलस्तिनियों के साथ कर रहा है और इसके नताइज आने वहले वक्त में बहुत खतरनाक हो सकते हैं दुनिया में अलरी बहुत देशरगर्दी है मगर ये करने से दुनिया में देशरगर्दी जबाब नाइनसाफी करोगे तो लोग जो है और लोग बंदू के उठाएंगे और दुनिया में हालाब खराब होंगे इसलिए हम कहते हैं इसराइल के जालिमों फलस्तिन को खाली करो फलस्तिन को खाली करो गूबे गूबे इस्राहिल कौबे जब से ये युद शुरू हुआ है तब से पीडी पीया ध्यक्ष महभुमा मुफ्ती ने खुले तोर पर सामने आकर फिरिस्तीन में मासूम लोगों के हख में आवाज उठाई और विरुत लदर्शन किये कि छाड़े और जांग में. झाल झाल